हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नेहा और आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कि आज मैं पराठे की रेसिपी लेके आई हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि मेरा कुछ भी बनाने का मन नहीं होता है और समझ में नहीं आता कि हम बनाएँ क्या। तो इसीलिए मैं आपके लिए जब कभी कुछ बनाने का मन ना हो तो ये बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला paratha और जो कि हेल्दी भी है, तो आज मैं उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए कोई बहुत बहुत सारी सब्जियों की भी ज़रूरत नहीं होगी, सिर्फ जैसे आप नॉर्मल paratha बनाते हैं वैसे ही इसको भी बनाना है। बस दो चार ट्रिक्स को और दो चार बातों को ध्यान रखना है तो ये paratha बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। आप देख रहे होंगे कि paratha देखने में ही कितना सॉफ्ट और क्रिस्पी लग रहा है। इसकी जो ऊपर की लेयर से आपको पता चल रहा होगा कि ये सॉफ्ट भी है, क्रिस्पी भी है और इसकी जो लेयर्स हैं वो अलग से आपको पता चल रही है। पूरा paratha आप खोल के देख सकते हैं कि कितना सॉफ्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने दो कप आटा लिया है और एक कप बेसन लिया है। जितना आटा लिया है उसकी आधी क्वांटिटी में हमने बेसन लिया है और इसमें हाथ से क्रश करते हुए हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन का फ्लेवर पराठों में बहुत ही अच्छा हो लगता है और ये हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है। इस तरीके से हम क्रश करते हुए अजवाइन डाल देंगे। और ये हमने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं जिनको हमने बारीक काट लिया है, कट कर लिया है। और इस तरीके से आप इसमें प्याज जितना ज़्यादा डालेंगे इसका फ्लेवर, इसका टेस्ट उतना ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने इसमें नमक डाला है और दो हम इसमें हरी मिर्ची कटी हुई डालेंगे। अगर आप इसमें हरा धनिया डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, हमने इसमें नहीं डाला है। अगर आपको अच्छा लगता है धनिया का टेस्ट तो आप डाल सकते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को आटे में पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हम कोई भी ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ऐसे ही जैसे आप नॉर्मली आटे का डो लगाते हैं वैसे ही लगाएँगे। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और फिर एक डो, सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसका जो डो है वो आप पतला या सॉफ्ट नहीं करेंगे क्योंकि इसमें बेसन मिला हुआ है तो बेसन वो बहुत जल्दी गीला हो जाता है। तो आप जैसे नॉर्मली पराठे का डो लगाते हैं वैसा लगाइए, बहुत सॉफ्ट नहीं करिएगा क्योंकि इसमें नमक डाला है और अगर आप बहुत ज़्यादा देर के लिए रख देंगे तो फिर आप इसके पराठे बना नहीं पाएँगे। तो इस तरीके से हमने सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है और इसको हमने कम से कम पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था जिससे ये सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए मैं मेरा अब डो बिल्कुल पराठे बनाने के लिए कंप्लीट है। तो चलिए पराठे बना लेते हैं।
तो इस तरीके से हम एक लोई ले लेंगे। आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये paratha आप बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाइएगा, हल्का सा मोटा बनाइएगा, तभी वो आपको अच्छा लगेगा। बहुत ज़्यादा पतला paratha आप जैसे नॉर्मली सिर्फ आटे का बनाते हैं वैसा मत बनाइएगा। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे और इसकी हम लेयर्स तैयार करेंगे। इस तरीके से हम यहाँ भी बना देंगे और ट्रायंगल शेप में इसका हम paratha बनाएंगे। इस तरीके से हम paratha बेल लेंगे। एक बार ये paratha आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे चटनी के साथ, रायते के साथ या फिर सब्जी के किसी के साथ भी, या ऐसे ही आप चाय के साथ एंजॉय इसको कर सकते हैं। तो इस तरीके से मेरा paratha तैयार हो गया है। अब हम दूसरा paratha तैयार कर लेते हैं। ये paratha हम गोल शेप में बनाएंगे। नॉर्मली जैसे हम रोटी बनाते हैं, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनसे वो ट्रायंगल वाला जो paratha होता है वो बनता नहीं है, जो अभी कुकिंग सीख रहे हैं उनके लिए भी वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप इस तरीके से गोल paratha भी, जैसे रोटी आप बनाते हैं बिल्कुल सिंपल वे में, आप वैसे भी तैयार कर सकते हैं। तो मेरा तवा हमने चढ़ा दिया था, हीट भी हो गया है। अब हम इसमें paratha डाल देंगे। पहले paratha हम सेक लेंगे। बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमको पहले दोनों तरफ पराठे को सेक लेना है, उसके बाद हम इसमें ऑयल लगाएंगे या जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं वो लगाएंगे। तो दोनों तरफ हम पहले पराठे को सेक लेंगे। ऊपर वाला साइड सिक चुका है, इसी तरीके से हम नीचे वाला साइड भी सेक लेंगे। तो ये देखिए ये भी सिक गया है। तो अब हम इसमें देसी घी लगाएंगे और चारों तरफ इसको स्पैचुला की हेल्प से फैला लेंगे। तो इस तरीके से हमको हल्का सा प्रेस करते हुए सेक लेना है। दोनों तरफ हम लगाएंगे देसी घी। आप बटर या कोई भी कुकिंग ऑयल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप हल्का सा प्रेस करते हुए दोनों तरफ पराठे को सेक लेंगे। तो इसी तरीके से अब हम दूसरा वाला paratha भी सेक लेंगे। दोनों तरफ पहले ये लेयर जो इसकी है दोनों तरफ सिक जाएगा, उसके बाद हम इसमें भी उसी तरीके से ऑयल लगाएंगे। तो इधर ये मेरा paratha सिक चुका है, इसी तरीके से हम उधर भी सेक लेंगे। तो ये देखिए दोनों तरफ मेरा paratha सिक चुका है। तो अब हम इसमें भी देसी घी लगा लेंगे। इस तरीके से हल्का सा प्रेस करते हुए चारों तरफ से इसको सेक लेंगे।
इस तरीके से एक बार फ्रेंड्स इस तरीके से paratha आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें आपने देखा होगा कि कोई भी ऑयल का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है। हमने डो तैयार किया था तो उसमें भी किसी प्रकार का कोई भी हमने ऑयल नहीं डाला था। सॉफ्ट नॉर्मली आप जैसे रोटी का डो तैयार करते हैं, सिर्फ इसमें हमने और भी चीज़ें मिलाई हैं। तो ये इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपकी हेल्थ के लिए अच्छा ना हो। तो ये देखिए, ये भी मेरा paratha सिक गया है। इसमें जो प्याज का फ्लेवर है ये बहुत ही अच्छा लगता है और जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप इसमें प्याज मिलाएंगे ये उतना ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा। तो ये देखिए paratha आपको देखने से ही ये सॉफ्ट लग रहा होगा, सॉफ्ट भी लग रहा होगा, क्रिस्पी भी लग रहा होगा। इस तरीके से देखिए, देखिए कितना सॉफ्ट है। इसकी जो बीच वाली लेयर है इससे आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना क्रिस्पी बना है। ये देखिए इसकी ले, इसकी लेयर्स पूरी आप देख सकते हैं। ये देखिए आप पूरा paratha हम आपको खोल के दिखाते हैं। ये देखिए कि अंदर तक आपको कितना पूरी लेयर्स में ये खुला हुआ paratha है। इसकी लेयर्स कितनी अच्छे से बनी हुई हैं। बिल्कुल सॉफ्ट खस्ता paratha लग रहा है ये बिल्कुल। नॉर्मली हमने ये बनाया है, जैसे नॉर्मली आप paratha बनाते हैं उसी तरीके से बनाया है। कुछ भी इसमें ऐसा नहीं है जो आपको ये लगे कि नहीं ये बहुत ही मेहनत वाला काम है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इसको नॉर्मली भी कभी भी रेगुलर कभी भी ट्राई कर सकते हैं जब आपको कुछ बढ़िया खाने का मन हो और कुछ बनाने की इच्छा ना हो। तो इसको आप कम समय में और कम चीज़ों से बहुत ही हेल्दी नाश्ता आप तैयार कर सकते हैं। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और बड़ों को तो पसंद आएगा ही आएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी लोगों तक ये रेसिपी पहुंचे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए।